छोटी सी टिप होती है बट अगर आपको पता चल जाए और वो आप आपके डेली लाइफ में उसे इंक्लूड करते हैं, हैबिट्स में इंक्लूड करते हैं, तो आपका घर जल्दी गंदा नहीं होगा, क्लीन रहेगा, ऑर्गेनाइज रहेगा। साथ ही में कुकिंग टिप्स कुछ ऐसी जो आपकी रेसिपी को परफेक्ट बनाने के लिए आपको पता होनी चाहिए। तो ऐसे ही ढेरों टिप मेरे चैनल पे है, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देर नहीं करते हैं, let's start. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं, Amazing Tips देख लेते हैं। बारिश के मौसम में ये दिक्कत लगभग सभी के साथ होती है कि मक्खियाँ बहुत परेशान करती है और अगर मक्खियाँ किचन में आ जाए तो तो बाबा बहुत ही अनहाइजेनिक है। बेडरूम में आ जाए तो हमें सोने नहीं देती, बैठने नहीं देती, बहुत ही परेशान करती है। तो इसका एक बहुत ही सिंपल सोल्यूशन लेके आई हूँ। बारिश के चार महीने ये यूज़ करें। इनफैक्ट मैं तो पूरे साल ही करती हूँ ताकि घर में कोई कीड़े मकोड़े ना हो और चीज़ें एकदम अच्छी तरह से साफ़ हो और चमक जाएं। तो वो है फ्रेंड सफ़ेद सिरका जो हम खाने में चाइनीज़ वगैरह में यूज़ करते हैं। इसकी जो स्मेल होती है ना वो मक्खी, मच्छरों, कीड़े वगैरह को पसंद नहीं होती, बट ये जो क्लीन करता है ना चीज़ों को एकदम साफ़ कर देता है, एकदम हाइजीनिक कर देता है, जर्म फ्री कर देता है। तो आप इस तरह का वाइप ले लें या कपड़ा ले लें, उसके ऊपर थोड़ा सा आपको डायरेक्ट विनेगर ले लेना है, आपको कोई इसे डाइल्यूट वगैरह भी नहीं करना है। अब किचन का प्लेटफॉर्म सुबह जब आप खाना बना रहे हैं उसके बाद इससे साफ़ करें, दोपहर को खाना बना रहे हैं उसके बाद इसको साफ़ करें, टाइल्स इससे साफ़ कर सकते हैं। रात को जब आप क्लीन कर ले तब भी आप विनेगर से ही साफ़ करें। इस तरीके से आप करें, या तो विनेगर एक छोटे स्प्रे बॉटल में आप कर लें और स्प्रे करके आप वाइप कर लें। किचन, कैबिनेट्स, ड्राइंग रूम में, dining table, centre table, bed के पास, बेड, सब चीज़ आप इससे साफ़ कर सकते हैं। इससे चीज़ें एकदम अच्छी तरह से जर्म फ्री भी हो जाती हैं, चमक भी जाती हैं और जो मक्खियों की प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाती है और जो बारिश के टाइम पे एक अजीब सी बदबू आती है ना घर में, वो भी चली जाएगी। कैसी लगी टिप कमेंट करें। चलिए अगली जो टिप है वो ऑयल कंटेनर्स को लेकर है। कितना भी अच्छा ऑयल कंटेनर्स लेके आए उसमें से ऑयल आपको इस तरीके से करना है। ऑयल अगर यूज़ कर लिया तो उंगली से आप इस तरह से कर ले, अदरवाइज़ पूरा वो जो ऑयल का ड्रॉप है वो नीचे तक जाएगा और पूरा आपका कंटेनर चिपचिपा कर देगा, गंदा कर देगा। फिर बार बार उसको घिस के धोना बहुत ही आफत का काम लगता है। और एक बात, जो कंटेनर्स हमारे घर पे आते हैं, फूड हम लेके आते हैं बाहर से पार्सल वगैरह, उसके ढक्कन होते हैं या दही का कोई ढक्कन है उसके कंटेनर का, वो कंटेनर तो हम फेंक देते हैं बट ढक्कन आप ज़रूर रखिए, उसका बहुत ही अच्छा यूज़ बताऊंगी। ये मिनी प्लेट्स की तरह आप यूज़ कर सकते हैं, इसे कलर करके भी आप यूज़ कर सकते हैं या ऐसे ही यूज़ करते हैं। किचन में मैं इसे अक्सर यूज़ करती हूँ पिछले डेढ़ दो साल से।
मैं क्या करती हूँ, घी है, ऑयल का कंटेनर है या छोटे प्लांटर्स है, वो इस ढक्कन पे रख देती हूँ। तो मैं बेशक कंटेनर को फेंक देती हूँ अगर मुझे नहीं चाहिए, कोई डीआईवाई नहीं बनाना है, बट इस तरीके से इसके नीचे के लिए मैं उसके ढक्कन को रख लेती हूँ। और जब भी आप ऑयल या घी का कंटेनर यूज़ करें उसको एक बार ज़रूर वाइप करके रखें ताकि वो क्लीन रहे, ऑर्गेनाइज रहे। अगर आपका भी मेरी तरह इस तरह से बाहर रखा हो, क्योंकि कोई आता है एकदम से किचन में वो गंदा हो तो अच्छा नहीं लगता। और एक अपडेट देना चाहती हूँ कि जैसे मैंने आपको बताया था कि मनी प्लांट मैंने लगाया है, देखिए ये कितनी अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है, इसमें न्यू लीव्स भी आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप भी आपके किचन में एक ग्रीन एलिमेंट ज़रूर लाएं जिसे देख के आपको अच्छा भी लगे। और मनी प्लांट एक एयर प्यूरीफायर भी है फ्रेंड्स, तो किचन में भी आपको अच्छा लगेगा। तो कंटेनर्स के ढक्कन फेंकिए नहीं, उसे इस तरह से यूज़ कीजिए और ऑयल कंटेनर को भी इस तरह से आप मेंटेन करेंगे तो आपका किचन एकदम क्लीन लगेगा। चलिए, आजकल श्रावण चल रहा है और उपवास भी बहुत लोगों का व्रत होता है, तो sabudana सही तरीके से भिगोना, इसके लिए एक छोटी सी टिप देना चाहती हूँ। कई लोग sabudana की खिचड़ी बनाते हैं, वड़े बनाते हैं, बट जो sabudana चिपचिपे रहता है, क्यों ऐसा होता है उसके लिए परफेक्ट टिप आज बताऊंगी। कोई भी कप, जिस कप से आप sabudana ले रहे हैं उसी कप से आपको पानी लेना है। कितना लेना है आगे देखिए। सबसे पहला स्टेप, sabudana को अच्छी तरह से धोना है। इसमें बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है, उसी की वजह से ये चिपचिपा बनता है फ्रेंड्स। तो इसे एक पानी से नहीं, दो पानी से नहीं, तीन से चार पानी से आपको धोना होगा। इससे क्या होगा, sabudana का जो स्टार्च है एकदम परफेक्टली निकल जाएगा, जो धूल मिट्टी है वो भी निकल जाएगी। तो यहाँ मैंने sabudana को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है तीन से चार पानी से, जब तक कि इसका क्लियर पानी ना आने लगे। अब इसमें पानी कितना डालना है, तो जैसे मैंने एक कप sabudana लिया था तो वही सेम कप से मैं तीन चौथाई कप पानी लूँगी, यानी थ्री फोर्थ कप पानी लेना है, इससे ज़्यादा आपको बिल्कुल नहीं लेना है। ये देखिए, और अगर मैं ऐसे अंदाजे से बताऊं तो sabudana के ऊपर बस इतना सा पानी है, आधा सेंटीमीटर जितना। ये आप अंदाजे से कर सकते हैं। अगर आपको कप से मेजरमेंट नहीं करना, sabudana के ऊपर आधा सेंटीमीटर होना चाहिए। अब इसे कवर करके कवर करके इसे सोख होने देते हैं तीन घंटे के लिए। आप इसे ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं फ्रेंड्स, इतना ही पानी आपको लेना है, यही परफेक्ट मेजरमेंट है। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन घंटे में मेरा जो sabudana है परफेक्टली सोक हो चुके हैं, पानी का एक भी ड्रॉप नहीं है और एकदम खिले खिले ये sabudana बने हैं और परफेक्टली सोक भी हुए हैं। इस तरह के sabudana से अब आप कोई भी रेसिपी बनाए, चाहे वड़ा बनाए या खिचड़ी, एकदम परफेक्ट बनने वाली है फ्रेंड्स। तो ये सही तरीका है, सही मेजरमेंट है sabudana को सोक करने का। कोई ऐसे रॉकेट साइंस नहीं है, sabudana मेरे चिपचिपे बनते हैं, आपके नहीं बनते। बस ये टिप आप याद रखिए, हमेशा आपके sabudana परफेक्ट बनेंगे। चलिए, ये नज़ारा भी हर घर में आपको दिखने मिल जाएगा जो सिलेंडर यूज़ करता है। मेरी ये प्रॉब्लम ख़त्म हो गई है फ्रेंड्स, क्योंकि सिलेंडर मेरा अब जाने वाला है, मेरे घर पे गैस लाइन आ चुकी है, बट ये सिलेंडर के जो दाग है इसे तो हटाना ज़रूरी है। बिना पानी के इसे हटाएंगे फ्रेंड्स, तो इसके लिए आप कोई भी टॉयलेट क्लीनर ले लें और जहां आपको दाग लग रहा है वहां आप डाल दें। इसे बिल्कुल भी छोड़िएगा नहीं आप, अदरवाइज़ आपके टाइल्स का रंग उड़ जाएगा। इसलिए आप तुरंत के तुरंत स्क्रबर लेके इसको घिसिए, बहुत हार्ड भी नहीं घिसना है, अदरवाइज स्क्रैचेस आ जाएंगे। बस आप हल्का हल्का इस तरह से घिसिए। जो टॉयलेट क्लीनर है वो अपना काम कर देगा, आपको कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और बिना पानी के ये साफ़ होगा फ्रेंड्स। इसका दाग एकदम सेकंड्स में चला जाएगा, ये देखिए इस तरह से। और जो स्क्रबर है, मैं टॉयलेट के लिए, बाथरूम के लिए अलग स्क्रबर रखती हूँ, वही स्क्रबर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ, बर्तन धोने वाला स्क्रबर ना यूज़ करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ही इसका दाग निकल रहा है। मैं यहाँ सेकेंड्स में कर रही हूँ, इसलिए मैं वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कर रही हूँ ताकि मैं आपको एकदम परफेक्टली समझा सकूँ। तो यहाँ मैंने इसको अच्छी तरह से स्लोली स्लोली इसको घिस लिया है, कोई ज़्यादा दम लगाने की ज़रूरत नहीं है। सारी बातें आपको बता रही हूँ कि टाइल्स को हार्म नहीं करना है हमें, इसलिए पानी भी नहीं डालना है और तुरंत करना है, इसे छोड़ना नहीं है आपको। टॉयलेट क्लीनर डाल के तुरंत ही आप इसको हल्के हाथों से घिस दे इस तरह के स्क्रबर से। अब टिश्यू पेपर या कोई पुराना कपड़ा या न्यूज़पेपर से आप इसको पोंछ लें, यानी हम पानी का यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये देखिए परफेक्टली आपके सामने ये दाग निकल गया, देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से छोटी सी टिप है बट बहुत ही काम की, आप भी आपके सिलेंडर की जो दाग है वो टाइल्स पे से हटा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की टिप, कुछ नया सीखा कि नहीं और कौन सी टिप आपको पसंद आई, इसके लिए ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ और अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी, तो एक छोटा सा लाइक दे दीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और भी अच्छा काम करने के लिए। फ्रेंड्स, अगर वीडियो यूज़फुल लगी है तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी थोड़ी मदद हो सके। और सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करो और आपको सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तब तक के लिए फ्रेंड्स टेक केयर, बाय बाय।